नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताऊँगा कि जब ATM कार्ड के अंदर जो 20 लाग का जो एक्सिदेंटल इंशुरेंस कबरेज होता है उसका क्लेम आपको कैसे लेना है मैं पूरा एक-एक स्टेप बाइस बताऊँगा क्लेम इंटीमेशन, क्लेम मैं क्या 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 डॉकुमेंट सम्मिट होंगे, क्लेम कितने दिन में आएगा और क्लेम का ग्रिवियंस लगवग पूरा आप मेरा वीडियो डिटेल में देखोगे कभी आपको जरुवत परती है या किसी रिलेटेव को जरुवत परती है क्लेम कैसे लिया जाए जो एटीम के अंदर जो एटीम काड का जो एक्सिदेंटल कवर इंशुरेंस मिलता है उसका देखिए सबसे पहले मैं बात बता दू कि जो Accidental Cover Insurance है वो सिर्फ तीन तरह के ATM कार्ड पर ही है debit card पर बीजा, master card और rupee card अगर यह तीन तरह के card आपके पास है debit card तो ही आपका personal accidental insurance cover है अब इसके अन्दर के coverage पास होत पर द्सक्तर कर से workout, बर्मारें बीजा काफी इसकीके Kabar हुदी के सारे कती निर मतलब किसी की मौत होती हरी है ne se, तो बो कबर होता है और दूसरा होता है खराब या खतम होने पर वो कितने percent permanent disability में आती है लेकिन एक चीज का ध्यान रखिए permanent disability सिर्फ रूपे कार्ड वाले holders के लिए ही है जिसके बाद रूपे कार्ड है उसी को permanent disability मिलती है बीज और master non-air और एक होता air मतलब हवाई जाज से दुरगटना होने पर air कभर माना जाता है SBI Gold में 2LaG ka Non-Air है और Air का 4LaG है, SBI Platinum में 5LaG ka Non-Air ہے और 10 LaG ka Air है, SBI Price में 2LaG ka Non-Air है और 4LaG ka Air है, SBI Premium में 5LaG ka Non-Air है, 10LaG ka Air है, SBI Visa Master Signature. Signature card जो की सबसे highest variant का माना जाता है, उसके अंदर 10LaG ka non-Air है और 20LaG ka Air है. SBI रुपे कार्ड में 2,00,00 का non-air है 2,00,00 का ही air है लेकिन रुपे कार्ड की खास्यत यह है कि इसके अंदर permanent disability को भी यह cover कर लेते हैं अब मैं बात करता हूँ कि permanent disability में आकिर क्या-क्या cover होता है क्यों कौन सा पार्ट कितना खराब हो जाएगा तो उसको किस हिसाब से कबर करना है जैसा कि मैंने कहा था कि रूपे कार्ड Permanent Total Disability को कबर करता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको Compensation कितना मिलेगा जैसा कि आपको पता है कि 2,00,00 का Compensation मिलता है यह देखिए Permanent Total Disability में Inquirable Insanity यानि कि loss of two limbs loss of sight 100% Permanent Disability में आ जाते हैं loss of एक आख का कोना या एक टांग का कटना loss of speech भी 100% में आता है कि accident की वज़े से अगर किसी की बोली चली जाती है तो वो भी 100% में आ जाता है loss of mastications loss of यानि कि यह सारा देख सकते हैं loss of hearing है वो 75% में आता है अगर किसी की सिर्फ एक ही टांग काटनी पड़ी है एक्सिडेंट की वज़े से तो वो 50% के अंदर आता है एक हांख 50% के अंदर इस तरही की से आप देख सकते हैं यह जो 50% है यह मतलब 2 लाग के अंदर इतना claim आपको मिल जाएगा मान के चलिए अगर किसी का 20% आ रखा है तो 2 लाग का होता यह 40,000 40,000 का claim उसको मिल जाएगा और भी चीज़े हैं किसी के 3 joint, 2 joint अगर पर्मरेंटली लॉस हो जाते हैं 1 foot और अगर जो toss है यानि कि जो उंगलिया है फैर की वो भी अगर damage होती है तो 2%, 5% इस तरीके से हर चीज़ का कुछ ना कुछ है insurance तो आप एक बार इसमें go through कर लीजीगा और यह जो चीज़ है, यह आपको मिलेगी अगर यादि आपको अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर गूगल पर जाके search कर सकते हैं गूगल पर जाके आप तब search करेंगे SBI personal accidental insurance आप लिख सकते हैं personal accidental insurance cover 4 ATM गूगल पर आप search करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो आएगा card का insurance cover available पहला page ही देखी, यहाँ पर खुल गया है यहाँ पर यह सारी details वगेरा दी हुई है और सबसे important यह claim related यानि कि 8-8-2022 के बाद जो है visa mastercard की information यहाँ पर दी हुई है रुपे card के frequently asked questions वगेरा यहाँ पर दी हुई है इन सब को आप download करके देख सकते हैं यह SBI की official website है अब बात करते हैं terms and conditions की देखिए जब भी कोई insurance company आपको insurance देती है तो वो कुछ ऐसी strict terms conditions follow करने को बोलती है जो पाकाइदा जरूरी भी है इसमें आप सिर्फ 2-3 terms condition है जिनका विशेश ध्याद रखना है देखिए अगर आपने ATM और debit card को 90 दिन के अंदर use किया है master visa चाहे रूपे बस एक condition यह है master और visa में कोई न कोई financial transaction आपने किया हो मतलब आपने online shopping करी हो या ATM से cash withdrawal किया हो तो वो count होता है जबकि रूपे card में non financial transactions भी count हो जाते है 90 दिन के अंदर मतलब आप सिर्फ ATM पर गए और आपने pin change किया तो भी वो आपका count हो जाएगा आप ATM पर गए आपने सिर्फ balance inquiry करी तो वो भी आपका transactions में count हो जाता है यह condition बहुत जरूरी है अगर आपको claim चाहिए और जो 90 दिन है वो date of accident से होना चाहिए मतलब जिस व्यक्ति का जिस दिन accident हुआ उसके पिछले 90 दिन में उसने इस card को जरूर use किया हो दूसरा अगर आप air accident कबर चाहते है तो जो ticket जब आप air से travel कर रहे है जो ticket आपने खरीदा है वो आपके ATM card से खरीदा होना चाहिए आप इस चीज को गौर करिए कि आप जो ticket खरीदेंगे जिससे air से travel कर रहे है वो आपके खुद के ATM जिसके के लिए आप claim लेना चाहरे हो उसी जोना चाहिए ऐसा ना हो कि आपका air का टिकेट आपकी company ने खरीदा हो या फ्रेंड से relative ने खरीदा हो और आप claim करने चले जाए तो claim नहीं मिलेगा air का claim नहीं मिलेगा non air का claim में convert हो जाएगा अब सबसे important मुद्धे claim पर आते हैं देखे कोई भी insurance हो चाहे health insurance हो motor insurance हो चाहे किसी term insurance हो claim में तीन process follow की जाते है सबसे पहला होता है intimation of claim मतलब कि आप claim लेना चाहते हैं की intimation आपको insurance company को देनी होती है दूसरा step होता है कि जो भी document required document है claim के लिए वो आपको एकटे करके insurance company को भेजने होते हैं तीसरा कि company आपका claim settle करती है मतलब आपको payout देती है जो कि draft and EFT के form से आपको मिल सकता है अब हम सबसे पहले बात करते claim intimation की की accident हो गया मौत हो गई या फिर कोई permanent disable हुआ है तो उसका claim किस तरीके से intimate किया जाएगा देखिए सबसे पहले मैं claim intimation में बताता हूँ कि 90 दिन के अंदर आपको claim intimate करना होता है intimate का बोलता हूँ मैं document submission का नहीं याद रखिया कि जिस दिन accident हुआ उसके 90 दिन के अंदर आपको claim intimation insurance company को बोलना है अगर 90 दिन पास हो गए तो कोई ना कोई बहुत reason अगर आपके बास है तो तो company आपको entertain करेगी नहीं तो आपका claim reject हो जाएगा अब दूसरी बात करते है कि क्या process है जैसे सबसे पहले में master और visa card के लिए बात करता हूँ कि इसके अंदर अगर आपको claim intimate करना है तो उसका क्या process है देखिये मैं आपको video के माद्देम से बताता हूँ जो इसकी जो website है जो SBA की जो official website है वहापर क्या process दिया हुगा है जब आप visa और master card का claim intimate करेंगे तो आपको याद रखना ये policy number आपको हर जगे court करनी है आप या तो direct call center पे call कर सकते हैं या email या online के माद्देम से भी कर सकते हैं अगर आप email कर रहे हैं तो आप ये वाला format डाउनलोड कर लीजिए इसका print out निकालके इसको fill up करके आपको ये email कर देना है email address यहाँ पर उपर दिये हुए ihealthcare at the rate iccalombard.com या इनको cc में रख सकते हैं इस तरीके से आप claim intimate करेंगे इसमें आप claim या तो phone के माद्देम से या email के माद्देम से और बहुत अच्छा है इसके अंदर iccalombard ने सुविदा दी हुई है कि आप उनकी website पर जाके भी claim कर सकते हैं जब आप उनकी website ilhciccalombard.com बिजिट करेंगे तो आपको personal accident का एक वो देखेगा ये देखे जो arrow निशान है वहाँ पर उसको तब आप open करेंगे तो आपको सारी details बगएरा डालनी होगी यहाँ पर आपको channel partner select करना होगा फिर सारी details बगएरा डालेंगे और एक चीज का ध्यान रखें कि जो policy है वह भी आपको यहाँ पर डालनी है policy number मैंने आपको शुरू में बताया था अब यहाँ पर इसके बाद आप देख सकते हैं कि यह सब कुछ fill up करने के बाद इन्होंने यहाँ पर address भी दिया हुआ है कि जिस address पर आपको सारी documents भेजने हैं और अगर यादि आप online fill up करते हैं तो आप अपना track claim को भी track कर पाएंगे आसानी से अब मैं बात करता हूँ कि रूपे card को आपको claim intimation किस तरीके से करना है यानि कि जो official website है उस पर क्या दिया हुआ है वह मैं आपको इस video के मादियम से बताता है अब हम यहाँ पर बात करते हैं रूपे का जो claim intimation करना है तो आपको एक email करना है रूपे at the rate newindia.co.in पर जब भी आप claim intimate करें इसके थुरू आपका claim intimate होगा जिसके अंदर आपको सारी details बगरा देनी होगी ब्यक्ति का नाम उसका account number उसके रूपे card का solar digit का number maximum जितनी detail आप दोगे बिदिन दो दिन के अंदर आपके बाद reply आ जाएगा और आपको सारी चीजे reply आने के बाद आपको within 60 days आपके सारे documents senior supervisor यहाँ पर आपको email करने है बस इस चीज का ध्यान रखिए कि claim intimation आपका 90 दिन के अंदर हो जाएगा अब आपने एक step complete कर लिए claim intimate कर दिया insurance company को यहाँ पर आने कि हमारी एक step complete होगी अब दूसरी step आती है कि document submit करने है company को तो अब इसमें याद रखिए जो master visa card है उसका अगर आप insurance claim submit कर रहे है तो उसकी document 90 दिन के अंदर जाने चाहिए claim intimation होने के बाद यह time period होता है claim intimate करने के बाद मतलब जैसे 90 दिन तो हो गए आपको claim intimate करने के लिए और 90 दिन claim intimate करने के बाद document submit करने के लिए अगर देखा जाए तो टोटल आपको 180 दिन तक मिल सकते हैं ठीक है और रूपय काड में आपको थोड़ा short time मिलता है आपको 60 days के अंदर सारे document complete करके देने होते है insurance company को यानि कि रूपय काड में 90 प्लस 60 यानि कि 150 days तक का आपको time मिल सकता है ठीक है अब बात करते हैं कि claim में claim किसको मिलेगा देखिए bank account में जो भी nominee holder होगा उसको claim मिलेगा अगर joint account है तो surviving survival वाला है जो ब्यक्ति उसको claim मिलेगा अगर दोनों में ना तो nominee है ना joint account holder है तो जो legal है जो person expire हुआ है उसके legal errors को claim मिलेगा अब यह जो list of documents है इसको बड़ा carefully देखिए थोड़ा video को पॉस्ट कर दीजे क्योंकि यह सारे documents आपको arrange करने है claim information के बाद ताकि यह सारे document आप भेज़ पाए यह जो documents मैंने बताए हुए है यह accidental debt है इसके अंदर simple है claim form है claim form कैसे download करना है वो मैंने आपको पहली बता दिया original debt certificate postpartum report आधार card लगेगा nominee का प्लस जो ब्यक्ति मरा है उसका और जितने भी documents है जो declaration है की card आपने use किया उसका branch manager certify करके देगा branch के आपके account में कौन nominee है उसको भी branch certify करके देगा और सारा जो भी description आप लिखोगे brief history कैसे accident हुआ क्या हुआ हिंदी और English दोनों में अब दूसरा हम बात करते हैं कि permanent total disability जो की रूपे card में मिलता है अगर आप permanent total disability का claim चाहते हो तो उसके अंदर बस थोड़ी सी यह चीज़ें हो जाएंगी postpartum report नहीं आएगी और एक certificate आएगा कि कितनी permanent disability है वो भी government practitioner doctors है बागी लगग सारी चीज़ें सेम है इस में नौमीनी की जगे आपको claim मिल जाता है क्योंकि उस वक्त आप जीवित होते हैं तो यह सारी detail आप बिलकुल note कर सकते हैं किसी भी pen पर ताकि आप को याद रहें जब आप यह सारे set of document complete कर लेते हैं उसके बाद यह आपको भेजने होते हैं अभी financial year 2022 ते ही चल रहा है जिसके अंदर visa और mastercard का जो insurance claim देगी वो आई से लंबार देगी अगर आप साल बर या 6 मीने बाद इस वीडियो को देखे तो एक बार cross check कर लें कि इस वक्त कौन सी insurance company आपका claim देगी क्य जो set of document है वो new India assurance company को जाएंगे यह address मैंने यहाँ पर दिया हुआ है लेकिन आप जब भी अगर यह वीडियो 6 मीने है साल बर बात देख रहे हैं तो एक बार थोड़ा confirm कर लें website पर जाके कि कि इस address पर भेजना है या customer care पर आप confirm कर लें कि क्या बात करने है एक चीज़ पर होगा उस पर भी आपको claim intimation number लगके देना है क्योंकि उसी सही आपकी पूरी history चालू रहेगी अब बात करते हैं कि आपने सारे document भेज दिये बीमा कंपनी को 90 दिन और 60 दिन के अंदर रूपे काट के लिए अगर उसमें कुछ कमी लगती है बीमा कंपनी को या कुछ clarification च बार उग गया का तब health insurance claim लिया आता तो कुछ कमी आती तो एक दो लेटर बेजने के बाद वो सब कमी पूरी करने के बाद सब हो जाता है अब बात करते है claim settlement की कि आप बीमा कंपनी ने जो कमी बताई वो आपने कर दी सारे document बेज दिये बीमा कंपनी ने भी कह दिया कि अब चेक्स बगरा लगाने के scrutinize करने पर medical report बगरा सब देखने के लिए 30 दिन के अंदर उसको आपको claim देना होता है देखिए 30 दिन के बीतर अगर यादी claim नहीं मिलता तो उसके लिए भी grievance और complaint mechanism है वो मैं अब आपको बताता हूँ क्योंकि कई बार भारत में चीज़े regular way में नहीं हो पाती है हमें कई बार complaint करनी पड़ती है हो सकता है कभी बार हमारी गलती हो सकता है insurance वालों की गलती हो लेकिन एक दूसरे से बात करने के उपर और समझने के बाद वो problem solve होती है अब जो grievance mechanism है सबसे पहले मैं रूपय कार्ड की बात करता हूँ कि रूपय कार्ड का जो grievance mechanism है वो किस तरीक है यहां पर तीन escalation matrix है आप इस चीज को नोट कर लीजे आपका अगर क्लेम तीस दिन में नहीं मिलता है या किसी तरह का odd delay होता है सबसे पहले आप दीपा भावकर और दीपक सिंग को complain कर सकते हैं उनका landline number और email ID दिया हुआ है बहां आप पूरी history ल मिलता है तो आप UMA IR को inform कर सकते हैं अगर यह तीनों ही escalation matrix कुछ नहीं कर पा रहे हैं तो आप IRDA में जो बीमा लोगपाल है बहां पर complain कर सकते हैं बहां पर तो आपकी 100% सुर्वाई होगी अगर आप अपने तरीके से सही है तो अब हम दूसरी बात करते हैं बीज और Mastercard जै जाके देख लेते हैं कि हमें insurance अगर grievance करना है तो किस तरीके से करेंगे अगर आपका वीजा और Mastercard में थोड़ा delay होता है तो आप ICSA Lombard के grievance officer को direct complaint कर सकते हैं उसको आप यहां पर भी search कर सकते हैं Google में जाके grievance officer तब आप search करेंगे ICSA Lombard में तो यहां पर grievance retention mechanism आ जाएगा जिसके अंदर सबसे पहले तो अगर आपको करना है toll free call number पर call कर सकते हैं customer care पर support कर सकते हैं अगर यहां से भी कोई जवाब ना मिले तो आप दूसरे number पर vice president जो है धरमभीर जी इन से contact कर सकते हैं और इनको आप directly भी email कर सकते हैं तब click here to email करेंगे तो एक page खुलेगा यहां पर आप अपनी सारी details वगयरा fill up कर सकते हैं और attachment add कर सकते हैं जो भी requirement है जो आपको लगता है आपके case से related है अगर यहां से भी तीन दिन साथ दिन के अंदर जवाब नहीं आता आप संतुछ नहीं होते तो तीसरे number पर आप complaint कर सकते हैं बसंदरा जो head है customer support की यहां पर आप click care to email करेंगे तो एक format खुलेगा वहाँ पर आप सारी details वगयरा डाल देंगे attachment भी कर देंगे और साथ में यह भी लिखेंगे कि आपने धरमबीर जी को complaint करी थी वहाँ से जवाब नहीं आया और आप संतुछ नहीं है यह तीन steps follow करने के बाद भी अगर आपका कुछ नहीं होत यानि कि आपको किसी तरह का संतुछ जवाब नहीं मिलता तो आप insurance ombudsman complaint कर सकते हैं उसका address भी आपको यही पर मिल जाएगा जैसे ही आप उस link पर click करेंगे आप यहाँ पर इन वाले insurance ombudsman complaint कर सकते हैं वैसे तो आप जिस भी center में आप हैं उस center के ombudsman complaint करी है जैसे कि मैं राजिस्तान में रहता हूं तो जैपूर मेरे सबसे नजटीग है तो मैं जैपूर का center देखके यहाँ पर श्री राजीव दक्त शर्मा इनको complain करूँगा अपनी पूरी की मेरा claim पास नहीं हो रहा है आप किरपय करके देखिए और जो भी relevant document है वो सब मैं उनको mail करूँगा तो friends मुझे पूरी उमीद है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आयागा प्लीज मेरा वीडियो आप अपने WhatsApp ग्रूप पे शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें banking related informations के लिए thank you friends